Hello Guys, तो सभी को जय हिंद। तो UP Police की तैयारी का आज है हमारा पच्चीसवां दिन और आज है बाईस मार्च। तो आज का जो हमारा परिवाची है वो है बिजली। तो बिजली का दामनी, चपला, तड़ित, चंचला, सौदामनी, संपा, धनवल्ली, ये हमारा बिजली का परिवाची है, जिसे आपको अपने कॉपी में नोट करना है। यहाँ पे मैंने जितने बिजली के परिवाची दिए हैं और भी होते हैं, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है, यही पूछा जाता है। होने को तो बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन ये हमारा इंपॉर्टेंट है, तो इसे आपको अपने कॉपी में नोट करके लिखना है, बिजली का आज का परिवाची। और आज है हमारा बाईस मार्च, तो मार्च के दिवस को एक बार देख लेते हैं। तो बाईस मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है और उससे पहले इक्कीस मार्च को विश्व वानिकी दिवस यानी वन दिवस मनाया जाता है और उससे पहले बीस मार्च को प्रसन्नता दिवस और इसी दिन विश्व गौरैया दिवस मनाया जाता है। उससे पहले सोलह मार्च को टीकाकरण दिवस, पंद्रह मार्च को विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस और उससे पहले यानी आठ मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस, उससे पहले सात मार्च को जन औषधि दिवस, उससे पहले चार मार्च को राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस, फिर तीन मार्च को विश्व वन्यजीव दिवस और एक मार्च को शून्य भेदभाव दिवस मनाया जाता है। तो ये थे हमारे मार्च के दिवस, जिसे आपको अच्छे से एक बार रिवीजन कर लेना है, ठीक है। हमें मार्च के दिवस को मार्च महीने के साथ ही रिवीजन अच्छे से याद हो जाना चाहिए। और हमने कल जितने भी शास्त्रीय भाषाएँ होती हैं, यानी कि छः शास्त्रीय भाषाएँ को अच्छे से याद किया था, जिसका ट्रिक होता है टस कट मऊ, यानी तमिल, संस्कृत, कन्नड़, तेलुगु, मलयालम, उड़िया। इसे आपको एक बार रिवीजन करना है। और आज आपको क्या करना है, शास्त्रीय नृत्य, जितने भी आठ शास्त्रीय नृत्य होते हैं, इसे अच्छे से आपको देख के अच्छे से रिवीजन करना है। हालांकि सबको पता होता है, लेकिन फिर भी आपको एक बार इसे देख लेना है कि कौन से नृत्य कौन से राज्य में मनाए जाते हैं और जो इनके नृत्य करने वाले हैं उनको हम बाद में याद करेंगे कि कौन सा व्यक्ति कौन से नृत्य करता है, ठीक है। तो बिना टाइम बर्बाद किए सबसे पहले हम देख लेते हैं कि आज का हमारा Target क्या है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, कैलकुलेशन एक से लेके पच्चीस तक वर्ग लिखना है, फिर एक से लेके पच्चीस तक घन लिखना है। ये आपको याद नहीं करना, ये याद हो जाएगा, बस आपको डेली लिखना है। उसके बाद दस जोड़ घटाना गुणा भाग करना है दस दस। उसके बाद हिंदी में आज हमें विशेषण के थ्योरी करना है। कल हमने कारक के प्रश्न को किया था, आज हम विशेषण के थ्योरी को अच्छे से करेंगे। उसके बाद आपको पांच समश्रुत भिन्नार्थक शब्द करने हैं। कौन कौन से करने हैं मैं आपको बताता हूँ। तो एक बलि, बलि, एक बलि का अर्थ होता है बलवान और एक बलि का अर्थ होता है भेंट, और वारिस, वारिस तो उत्तराधिकारी और समुद्र, और पीक और पीक, एक पीक का अर्थ होता है कोयल और दूसरे पीक का अर्थ होता है थूक। जुआ, जुआ, तो एक जुआ का अर्थ होता है जुआ यानी खेलना और एक जुआ का अर्थ होता है युवा यानी यूथ। और उसके बाद सुर, सुर, तो सुरवीर और सूर्य। तो ये है हमारा पांच समश्रुत भिन्नार्थक शब्द जिसे आपको अच्छे से याद करना है। उसके बाद तीस वर्तनी आपको लिख के प्रैक्टिस करनी है। फिर आपको पर्यायवाची बिजली की अच्छे से याद कर लेना है। फिर हम आ जाते हैं जीके और जीएस में। तो आपकी मैप यानी मैप का नक्शे का क्लास लेना है, क्लास नंबर दस, जिसके बारे में हम वियतनाम, इंडोनेशिया, इन, इन सब चीज़ों के बारे में हम पढ़ेंगे। और जितने भी हमने आज तक क्लास लिया है उसका सारों का पीडीएफ मैं, इसके नोट्स का पीडीएफ मैं कल Teligram पे डाल दूंगा। आज आपको क्लास लेना है, इसके नोट्स का पीडीएफ मैं Teligram पे डाल दूंगा। ये बहुत ज़्यादा नहीं है, बहुत छोटा है, दो तीन पेज में पूरा आ जाएगा। उसके बाद आपको संविधान का क्लास नंबर इक्कीस लेना है।
और उसके बाद इतिहास में क्लास नंबर बीस लेना है। फिर इसके बाद यूपी जीके में क्लास नंबर बारह लेना है। तो इन चारों वीडियो का लिंक मैं Teligram पे डाल दूंगा और Teligram आप ज्वाइन कर लीजिए, उसका नाम है Learning Is Target और नीचे भी डिस्क्रिप्शन में दे रखा है लिंक। उसके बाद हम आ जाते हैं मैथ में। तो हम मैथ में बीस प्रश्न लगाएंगे प्रॉफिट एंड लॉस के। अगर आपको प्रॉफिट एंड लॉस करना है फ्री में यूट्यूब से तो आप गगन प्रताप सर का आराम से तेरह घंटे का वीडियो है, आप उसे अच्छे से कवर कर सकते हैं। उसके बाद हम आ जाते हैं रीजनिंग में। तो हम रीजनिंग में दो एसएससी के प्रीवियस ईयर के सेट लगाएंगे। ज़रूरी नहीं है कि आप एसएससी के प्रीवियस ईयर के सेट लगाइए, आप कहीं से भी पचास क्वेश्चन रीजनिंग के प्रैक्टिस कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई बुक है तो बुक से, नहीं तो आप एसएससी के प्रीवियस ईयर के सेट लगा सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, पीके सर का क्लास लेना है Target विद अंकित पे, वो यूपी कांस्टेबल के लिए कराते हैं। आपको फ्री में अगर क्लास लेना है तो आप यूट्यूब से वहाँ से क्लास ले सकते हैं, वो एकदम सीरियल वाइज करा रहे हैं, एक एक चैप्टर ख़त्म कर रहे हैं। और उसके बाद आज आपको स्टैटिक में क्या करना है, दो संगठन को याद करना है, जैसे एक हो गया नाटो और एक हो गया ओपेक। तो नाटो का फुल फॉर्म होता है नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनचास में हुई थी और नाटो में वर्तमान में बत्तीस देश हैं। जो नवीनतम बत्तीसवां देश है वो स्वीडन है और इसका मुख्यालय ब्रुसेल्स है। उसके बाद OPEC organisation of petroleum exporting country, तो इसका स्थापना 1960 में हुआ था ओपेक का। इसका मुख्यालय वियना ऑस्ट्रिया में है। ये आपको याद करना है, ओपेक और नाटो, इसका स्थापना मुख्यालय अच्छे से आपको याद कर लेना है। और उसके बाद आज है हमारा 22 मार्च, तो आज से 1 अप्रैल तक यानी 10 दिन आपको जून के दिवस को अच्छे से याद करना है। इसका मैं लिख के Teligram पे डाल दूंगा, जितने भी जून के दिवस हैं ये आपको अच्छे से याद करना है, ठीक है। तो बस यही था हमारा आज का Target. तो पूरा जी जान लगा के मेहनत करते रहिए, हम एक दिन अपने लक्ष्य को ज़रूर प्राप्त करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही।